प्रधान मंतरी नरेंदे मोधी ने निउस 18 को मेगा एक्स्क्लूजिव इंट्रिव्यू दिया है जिसमें सैम पित्रोधा के विरास्त टैक्स वाले बयान पर प्रधान मंतरी मोधी ने अपनी बात रखी है कॉंग्रिस देश में फिर से जमीनों का हिसाब किताब करेगी और फिर से उसका बटवारा करेगी कॉंग्रिस क्या करना चाहती है ये उसके मैनिफेस्टों से साफ है सैम पित्रोधा जीज ने जो है इन्हेरिटेंस टैक्स की बात की जो हम लोगों की जमापूंजी है जब हम अपने लोग पूरा बचाते हैं अपने फैमिली के लिए जब हम उसको अपने आने वाली जेनरेशन को देंगे तो उस पर भी टैक्स लगेगा और यह टैक्स बहुत बड़ा टैक्स हो सकता है तो क्या आप कहेंगे कि बीजेपी अगर आएगी तो इस टैक्स को कभी नहीं लागू करेगी भारतीय जन्रफार्टी क्या करेगी हमारे मैनिफेस्टों में साफ हमने लिख करके लाएव है अब उन्हों कहीं सगूपा छोड़ दिया तो मैं भी जन्रा लेकर गूंगा ये सवाल आपके मन में कैसे आ जाता हुग भारती जनतापरटी की विचारदारा साहब है जी, हम अपनी विचारदारा के आधार पर कारकमों को ले करके, मैनिफेस्टों को ले करके, देश के सामने जाते हैं, कुरुपा करके, ऐसे महासरणों के विचारों को हम पर बंद हो के बाएं मोधी जी, राहूल गांधी ने एक बात और कही है, वो कहते हैं कि जब वो सरकार अगर उनकी आएगी तो वो एक national x-ray कराएंगे, इसी से जोड़ा सवाल है, इसलिए मैं पूछना चाह रहा हूँ, एक national x-ray कराएंगे, बात सिर्फ caste census की नहीं है, जो कि वो करते आए हैं, उस पर भी आपका मत जानना चाहूंगा, बंगर बात वो कहते हैं, इससे आगे है, बात caste की नहीं, बात justice की है, और वो कहते हैं कि हम जो है, एक socio-economic survey लाएंगे, एक institutional survey लाएंगे, और उसमें देखेंगे कि किस के पास, किस जाती और किस वर्क के पास क्या है, कितना धन है, कित आपको राजनिती के एक्षपर्ट मानते हैं, जो लोग बेश के उतार चड़ाव को बड़ी बारी किसे अध्यन करते हैं, सबसे पहले उनका दाइत्व हैं, कि वो ऐसे लोगों को पूछे, कि जीस परितितियों का वर्ना आप कर रहे हो, अगर ये सही है, तो पता, साट, सा पता है, आप हो, और आपने अब तक की बरबादी लाएग जो हैं, पहले उनका जबाब मांगो भई, नमबर वान, नमबर तू, एक्षर का मतलब क्या है जी, मतलब हर परिवार में जाना, गर-गर चापा मारना, अगर किसी अनाज के डिब्वे में किसी महिला ने अपने ग किया जाएगा, उनके घहने ले लिया इंगे, जमीनों का हिसाब किताब किया जाएगा, और फिर उसको रिडिस्ट्रिबूस करेंगे, ये दुनिया में एक माववादी वीचार ने सब किया हुआ है, दुनिया बरबाद हो चुकी है, ये पूरी तरह अर्बन नक्सल उस किये, मैनी फैस्टो आने के दस दिन तेक बाद भी ये जो जमात आये दिन लिक्था पटी करती है न, वो चूप रही है, उनके उनके प्रोटेक्शन में चूप रही है, तम मेलके मेरी जिम्मेवारी बन जाती है, कि देश को जगाना, कि देखिए आपको लूट रही है, औ और दूसरा पार्ट है, डॉक्तर मनमोन सिंग की वगेर, उनके हर बार कहा है, कि जो भी संपत दियोंगी इस पर पहला अधिकार किसका होगा, तो हिसाब कि दा बोसाब है, वो क्या करना चाहते हैं?